आज मैं आप लोगे साथ सेयर करूंगे अलु और परवल की सब्स जो बहुती बनाना एजी है अखाने में बहुत अच्छा लगता है साधी पारट्वों में आलु परवल की सब्स बहुत टेष्टी बनती है तो से यहाँ सेयर मैं करूंगे यहाँ पे ले लियो हूं हरी सब्सक्राइब मेर्ट पीर मेर्बा्स अपर चीजाय सब्सक्राइब च्वाइब सब्सक्राइब तेल यहां मैं 6-7 स्पूल ली हूँ और मोटा मोटा मैं काट के लिए थी परवल एक परवल में चाट पुड़ा बनाई हूँ अब परवल को बिल्कुल डीप फ्राई नहीं करना है एक अच्छा सा कलर आएगा उसके बाद हमें निकाल लेना है परवल को यहां एक मसाला बनाएंगे जो बेसिक मसाले होते हैं लाल मिर्च और धनिया पाउडर गरम मसाला हल्दी पाउडर दो चमच पानी डालके इसका अच्छा सा एक गोल बना लेंगे क्योंकि मसाला अच्छे से फूल जाएगा बुड़ने में भी बहुत अच्छा होता है जलता नहीं है अपना मसाला तो इधर अपना परवल भी हो गया तो परवल को निकाल लेंगे परवल इतना ही हमें फ्रा कर लेंगे यहां थोड़ा सा में अपना फ्राइव होकि आए तो इसे भी निकाल लेंगे जो साधी पार्टी वाली सब्जी बनती उसमें तेल थोड़ा ज्यादा ज्यादा है तो यहां हाफिस पूल लिये हैं साबू जीरा दो सुखी लाल मेर्ज एक तेज पत्ता थोड़ा सा कलर चेंज होगा तो जो प्याज पहले से मैं एक काट के रखी थी खड़के के लिए उ अब यहां पर हम मसाला एट कर देंगे जो धनिया पाउडर अलाल मेर्च और हल्दी पाउडर का बनाए तो उसको एट करेंगे अच्छे से भून लेंगे इस तरह से अगर सब्जी में मसाला डालते हैं तो आपका मसाला नहीं जलता है फोड़ा सा बाउल में लगा था मसाल जो पानी डालके में वह भी एट कर दी मसाला अच्छे से भून गया है क्योंकि सुखा मसाला था उसके बाद एट कर दिये हैं टमाटा लासन अद्रक और हरी मेर्च का पेस्ट इसे भी हम अच्छे से भूल लेंगे यहां पर मसाले की भूनाई बहुत ज्यादा इंपोर्ट पानी यहां पर पर देंगे अच्छा सा मसाले की कोटिंग आ जाए उसके बाद यहां पानी एट करेंगे क्योंकि मसाला अच्छे से भून गया था और आलू परवल पहले से फ्राई किया हुआ है तो पान से साथ मिनिट लगेगा सब्जी बनने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा बोड़ा सा फानी में और एट कर रही हूं यहां पर सब्जी में इच्छे सब्वाइल आने लगा है तो जली चलाते हैं एक बार मिक्स करते हैं फिर ढखके पकाएंगे सब्जी को फ्रेज दनिया से गानेश करेंगे सब्जी अपनी बन के बिल्कुल तेयार हो गई है इसलिए कर लेते हैं प्लेटिंग सब्जी देखिए बन के कितना अच्छा तयार हुआ है खाने में भी बहुत स्वादेश्ट लगता है यह सब्जी यह रेश्पी पसंद आई हो आप लोग को तो जरूर एक बार ट्राई आप लोग करना और बताना आप लोग को मेरी रेश स्क्राइब तरिये थैंक्स वर वाचिंग